हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बताऊंगा जो व्हाट्सअप है ना, उस व्हाट्सअप का क्यूआर कोड कैसे निकालते हैं। जो बार कोड हम बोलते हैं ना, क्यूआर कोड बार कोड, वो कैसे निकाला जाता है। आप भी अपने व्हाट्सअप का निकाल सकते हो और वो बार कोड आप किसी को भी दे दोगे तो आपको मोबाइल नंबर देने की ज़रूरत नहीं है। या तो आपको कोई बार कोड दे रहा है तो उसका मोबाइल नंबर की कोई ज़रूरत नहीं है, आप उस बार कोड को स्कैन करके डायरेक्ट उसको व्हाट्सएप पे चैट कर सकते हो, उससे वीडियो कॉल वीडियो कॉल बातें कर सकते हो। यानी कि ये दोनों तरफ से होता है। आपका भी बार कोड निकालने का तरीका बताऊंगा। अगर जो कोई सामने वाला आपको बार कोड दिया है तो उस बार कोड को स्कैन कैसे करना है वो भी बताऊंगा। सो चलो आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, अपना व्हाट्सअप ओपन करना है। व्हाट्सअप ओपन करने के बाद आपको ऊपर यहाँ पर मिलेगा तीन डॉट, ये वाला, तो तीन डॉट पर आपको क्लिक कर देना है। तीन डॉट पे आप जब जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाता है सेटिंग्स का, तो आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों आपके सामने यह वाला पेज आएगा, उसके ऊपर से आपका मोबाइल नंबर वगैरह यहाँ पे दिखाएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे ध्यान से देखना तो यहाँ पे छोटा सा एक बार कोड आपको देखने को मिलेगा, ये वाला। इसी छोटे से बार कोड पे आपको क्लिक करना है। इस छोटे से बार कोड पे आप जैसे क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पे आपका जो बारकोड है वो बारकोड यहाँ पे आपको दिख जाएगा। ये है दोस्तों आपका बारकोड। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेके किसी को सेंड भी कर सकते हो, वह इसको स्कैन करके डायरेक्ट ही आपको कांटेक्ट कर लेगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखो दोस्तों ऊपर एक ऑप्शन है, यहाँ पे मिलेगा स्कैन कोड का, ये तो स्कैन कोड पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन का जो कैमरा है वो कैमरा यहाँ पे ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो फ़ोन का कैमरा यहाँ पे ओपन हो गया। अब फ़ोन का कैमरा ओपन हुआ है तो यहाँ से दोस्तों आप कोई बारकोड स्कैन करके डायरेक्ट उससे व्हाट्सएप पे चैट कर सकते हो। या तो दोस्तों आपके पास उसका फ़ोन नहीं है कि यहाँ पे बारकोड को लगा के स्कैन करो। सो दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे नीचे यहाँ पे नीचे आपको मिलेगा गैलरी का लोगो। ठीक है, तो गैलरी के लोगो पे आप क्लिक करोगे तो दोस्तों आप अपने गैलरी में पहुँच जाओगे। और गैलरी में अगर जो कोई बारकोड है, मान लो गैलरी में कोई बारकोड है तो उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर आप क्लिक करोगे ना तो वो बारकोड दोस्तों यहाँ पे ऑटोमेटिक ले लेगा। जैसे कि यहाँ पे मैंने बारकोड पे नहीं क्लिक किया है तो इसलिए दोस्तों ये लिख रहा है कि नहीं है बारकोड। ठीक है, और जैसे ही आप बारकोड पे क्लिक करोगे वो बारकोड यहाँ पे ले लेगा। सो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने व्हाट्सअप का बारकोड निकाल सकते हो और दूसरों का बारकोड स्कैन करके उससे चैट कर सकते हो।